रामराम किसान भायो मारवाडी मंडी में आपका सुवागत है किसान भायो सबसे पहले आपसे रिक्वेष्ट है चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजे क्योंकि इस चैनल के जरीहे हम आप तक एक वीडियो रोज पहुँंचाने की कोशिस करेंगे जिसमें राजिस्तान की सबी बड़ी मंडियों के अनाजियों के बाव होगे चलिए फटापट वीडियो की सुरुवात करते हैं सबसे पहले बात करते हैं मौंग के बाव है जो नागवर की मंडिय में आज मौंग बिका है जोदपूर की मंडिय में मौंग बिका है चोंसट सो रुपे विकानेर की मंडिय में मौंग बिका है बानसट सो चालिस और चुरु की मंडिय में मौंग बिका है इक सट सो रुपे गवार बिका है नागवर में 3750 3700 रुपे गवार विका है जोदपुर में 3800 रुपे विकानेर की मंडी में गवार विका है और 3810 रुपे चुरू की मंडी में गवार विका है वहीं अगर किसान भायो बाजरे की बात करें तो कौवालिटी वाइस बाजरा है वो नागोर में विका है 1800 से लेकि 2000 रुपे तक बाजरा बिका है, मुंगफली की बात करें तो 5,000 रुपे नागोर में मुंगफली बिकी है, 4,000 रुपे जोदपुर में मुंगफली बिकी है, 5,000 रुपे बिकानेर की मंडी में जो मुंगफली है उसके बाव चल रहे हैं, चुरू की मंडी में मातर मुंगफली के बाव है व सपेद तिल के भाव अलग है 9710 रुपे चूरू में तिल के भाव चल रहे हैं मोट की बात करें खिसान भायो 5,000 रुपे तक नागोर में मोट भिकरे हैं 4800 से लेकि Panda 5000 तक जोदपूरों में मोट भिकरे हैं और 5000 से 900 के बीच विकानेर में मोट विके हैं और 5000 तक चूरू में मोट के बाव चल रहे हैं अब किसान भायों खल की बात करें नागोर जोदपूर विकानेर चूरू जो सरसो वाली खल है इनके रेट है वो 26 के लगबग 2526 रुपे की रेट अभी खल की चल रही है सिर्षा मंडी की बात करें तो गवार विका है 3850 रुपे तक नर्मा यहां पर विका है 5000 तक कपास विका है 5550 तक और मूंग विका है 62 तक मोट विका है सिर्षा मंडी में 5100 तक अगर हम पूरे राजस्तान में गवार के भावों पर नज़र डाले तो 3750 से 3850 तक ही गवार के भाव है वो मिल रहे हैं चाहे राजस्तान की कोई सी भी मंडी आप देख लीजिए मतिरा के बीज है वो 4000-5000 पूरे राजस्तान के मंडियों में बिक रहा है मतिरा का बीज और काकडी के बीज है वो 12000 रुपे तक बिक रहे हैं